नमस्ते बच्चों, DNYANDEEP VIDYALAYA के यूट्यूब चैनल में आप सभी का सहर्ष स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा छठी की तुफानों से क्या डरना यह कविता सीखने जा रहे हैं। इस कविता में बताया गया है कि हमें सभी के साथ प्यार से रहना चाहिए, हिम्मत के साथ परिस्थितियों का सामना करना चाहिए, तूफानों से डरना नहीं चाहिए। हमें ज्ञान रूपी दीपक से अंधेरा दूर करना है। नफरत करना नहीं किसी से, प्यार सभी से करना जी। तूफान तो आते रहते हैं, इनसे भी क्या डरना जी। हिम्मत करने वालों को मिलती मदद सब लोगों की, सत्कर्मों की तुलिका से जीवन में रंग भरना जी। अभी कविता का सरल अर्थ, हमें किसी से घृणा नहीं करनी चाहिए, सभी के साथ प्यार से रहना चाहिए। जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते रहते हैं, हमें इनसे डरना नहीं चाहिए। जो लोग आगे बढ़ने की हिम्मत करते हैं उन्हें सभी की मदद मिलती है। हमें अपने जीवन में अच्छे काम करने चाहिए। हार जीत का खेल है जीवन, खेल समझकर खेलो। जो भी मिलता हाथ बढ़ाकर खुशी खुशी तुम ले लो। जब तक जियो हंसकर जियो, एक दिन सबको जाना जी। तूफान तो आते रहते हैं, इनसे भी क्या डरना जी। जीवन में हार और जीत तो होती ही रहती है। कुछ कामों में सफलता मिलती है तो कुछ में असफलता, इससे निराश नहीं होना चाहिए। हमें जीवन को एक खेल मानना चाहिए। सफलता असफलता जो भी मिले उसे खुशी खुशी स्वीकार करना चाहिए। जब तक जीवन है खुशी खुशी जियो, एक दिन तो सभी को यह संसार छोड़कर जाना है। जिंदगी में तूफान तो आते ही रहते हैं, हमें इनसे डरना नहीं चाहिए। धूप छाँव जीवन का हिस्सा, कभी उजाला कभी अंधेरा। रात हो चाहे जितनी लंबी, उसका भी है अंत सवेरा। समय एक सा कभी न रहता, थोड़ा धीरज धरना जी। तूफान तो आते रहते हैं, इनसे भी क्या डरना जी। प्रत्येक मनुष्य के जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। जीवन में कभी उजाला होता है, कभी अंधेरा होता है, अर्थात कभी अच्छे दिन आते हैं और कभी बुरे। परंतु यह बात तय है, रात चाहे जितनी लंबी हो उसका अंत होता है और सवेरा आता है।
समय एक सा सदा नहीं रहता। हमें विपरीत परिस्थितियों में धैर्य रखना चाहिए। जिंदगी में तूफान तो आते रहते हैं, हमें इनसे डरना नहीं चाहिए। देह अभिमान के कारण देखो कितनी महामारी है, सबको सच्ची राह दिखाना अपनी जिम्मेदारी है। आत्मज्ञान के दीप जलाकर दूर अंधेरा करना जी, तूफान तो आते रहते हैं, इनसे भी क्या डरना जी। हमें अपने शरीर पर बहुत अभिमान है। यह धारणा एक महामारी के समान फैली हुई है। हमारी जिम्मेदारी है कि सबको सच्ची राह दिखाए। हमें ज्ञान रूपी दीपक जलाकर अज्ञानता का अंधकार दूर करना होगा। जिंदगी में तूफान तो आते रहते हैं, हमें इनसे डरना नहीं चाहिए। हमें जीवन को एक खेल मानना चाहिए। बच्चों, अभी कविता में आए नए शब्द शब्दार्थ। तूफान आंधी, यहाँ अर्थ उतार चढ़ाव। तुलिका ब्रश। आत्मज्ञान स्वयं का ज्ञान, अपने को जानना। सत्कर्म अच्छा कार्य। धीरज धैर्य। देह शरीर। महामारी संक्रामक भीषण रोग।